92.7 बिग एफम पे आप सुन रहे हैं यादों का इडियेट बॉक्स विद नील इशमिस्रा दोस्तों आज की कहानी का नाम है सेकिंड इनिंग और इसको लिखा है कंचन पंथने सुभा के साड़े पांच बज रहे थे अंधेरा भी छटा नहीं था बाहर निपट शान्ती थी और राजेंदरनात के दिल में बेपनाह सूनापन रात भर में वो कई बार करवटें बदल चुके थे हर तरह से नींद को मनाने की कोशिश कर चुके थे रात को सोने से पहले पैर दोए चादर बाकायता बदल कर सोए तक्ये के नीचे मोर पंक भी रखके देख लिया पर नींद थी कि किसी जिद्दी बच्चे के तरह रूट के बैठी थी पूरी रात कुजर गई राजेंद्रनाथ एक पलक नहीं सोपाय थे यूँ तो अपनी पत्नी विशाखा की मौत के बाद से ही नींद के साथ उनकी लुकाच्छे भी चल रही थी लेकिन जब से वो याच शहर आये थे तब से सोना और भी मुश्किल हो गया था हार कर राजेंद्रनाथ ने रजाई परे फेक दी बिस्तर से उठे और साइड टेबल से पानी का जग उठाया लेकिन जग खाली था राजेंद्रनाथ दबे पैरों से रसोई में गए बहुत सम्हाल कर फिल्टर से पानी भरा और लाख सावधानी से काम करने पर भी जग का धकन हाथ से गिर गया आवाज हलकी सी यह हुई लेकिन राजेंद्रनाथ का दिल जहला गया एक पल को उन्हें खुद पे घुसा भी आया इतना डरने क्यों लगे हैं वो क्या होता अगर विभौर और अदिती की नीन खुल जाती विभौर उनको जिड़क थोड़ी देता उ घर में सारी सुख सुवधाय थी लेकिन राजेंद्रनाथ अपना मन रमा नहीं पा रहते हैं दिन भर करने को कुछ होता नहीं था जान पहचान का कोई था नहीं टीवी देखना उनको सख नापसंद था और पढ़ने लिए चश्मे की जरूरत थी जो तीन दिन से तूटा विभोर और अदिती दोनों वेस्ट रहते थे इसलिए उनको चश्मा बनवाने के लिए कहने की हिम्मत नहीं हुई राजेंद्रनाथ को याच शेराए 20-22 दिन हो गए थे और मुश्किल से दो बार वो घर के बाहर गए थे एक बार जब अदिती उनको बाजार ले गए थी उनके लिए कपड़े खरेद वाने और दूसरी बार विभोर कॉलनी के पार्ट तक चक्कर लगवा के आया था पानी पीकर राजेंद्रनाथ फिर से अपने कमरे में आ गए उनको चाय की जबरदस तलब हो रहे थी खुँच चाय बनानी आती थी लेकिन आवाज से विभोर और अदिती की नीम ना खुल जाए इसलिए बैठे रहे सर में थोड़ा दर्द हो रहा था सोचा थोड़ी देर खुली हवा में सांसी ले ले राजेंद्नाथ उठे अपना बिस्तर जाड़ा हवाई चपल पहनी और घर से बाहर निकल गए पार्क का रास्ता कुछ-कुछ याद था अनुमान के सहारे वो कॉलोनी के पार्क तक पहुँची गए बहुत दिनों बाद कुछ-कुछ भला से लग रहा था उनको सूरज अब भी नहीं निकला था लेकिन अधेरा थोड़ा कम हो गया था राजेननात एक बेंच पर बैठ गए और पीछे सर टिका लिया राद भर सोय नहीं थे इसलिए आँखें थोड़ा जपकने लगी थी अभी कुछ मिनट भी नहीं हुए थे उनको इस तरह से बैठे हुए कि उनको लगा कि जग जोर के कोई उनको जगा रहा है राजेननात ने आँखें खोली तो एकड़म से घबरा गए पचास पचपन साल की एक दुबली पतली औरत उनके कंधों पर जुकी हुई थी आप सुन रहे हैं यादों का इड़िट बॉक्स विद नीलेश मिस्टरा सर्फ 92.7 बिग एफेम पर राजेननात के आँखें खोलते ही औरत ने अपना हाथ उनके कंधे से हटा लिया वो औरत काले रंग के ट्रैक सूट में थी उसके कंधे पर एक छोटा सा बैग लटका हुआ था उसके कानों में एर प्लाग्स इस वक्त कंधे से जूल रहे थे और उनसे चन चन के किसी हिंदी गाने की आवाज बाहर तक सुनाई दे रहे थी आप ठीक है ना उस वो औरत ने पूछा हाँ वो ज़रा नीम लग गए थी राजेननात हरबढ़ा गए राजेननात की बात सुनकर वो औरत जोर से हस पड़ी उनको थोड़ा संकोच हो आया हैसी हसने की कोई बात तो नहीं कही थी उन्होंने और देर तक हस्ती रही और फिर मुश्किल से अपनी हसी रोक के बोली आप सोय थे मैंने समझा कि आप गए बड़ी अजीव औरत है राजेननात ने सुचा किसी के मरने की बात इतनी आसानी से कोई कैसे कह सकता है वाला उसकी वेश भूशा भी राजेननात जी को थोड़ा अटपटी लग रही थी उस उम्र की ओरतों को उन्होंने साड़ी में या ज़्यादा से ज़्यादा सलवार कमीज में देखा था हलाकि ऐसे कपड़ों में भी वो औरत उनको हराब नहीं लगी अब जबकि आप जिन्दा हैं और यहाँ पे बैठे हुए हैं तो जरा मेरे इस बैक का ध्यान रखिएगा मैं पार्क के चारपाँ चक्कर लगा के आती हूँ वो औरत जवाब का इंतजार किये बिना दोड़ गई राजेन नाथ हक्के बक्के होके उसको देखते रहे करीब 30-40 मिनिट बाद पसीना पोच्टी हाफ्ती वो औरत बापस आई और राजेन नाथ के बगल में आके बैठ गई वसे भाइसाब पार्क में आके बैठ चाने का कोई मतलब नहीं है फिर भी बैठ का ध्यान रखने के लिए धन्यवाद राजेन नाथ ने खिस्यानी सी हसी हस्ते हुए बैग औरत की और बढ़ा दिया औरत ने बैठ खोला और अंदर से एक थरमस निकाल के बोली चाय तो पीते हैं ना जवाब का इंतिजार इस बार भी नहीं किया उसना थरमस के डखन में चाय निकाल कर राजेन नाथ की और बढ़ा दी राजेन नाथ को इस वक्त सबसे ज़्यादा ज़रूरत इसी चीज़ की थी उन्होंने संकोच को कोने में रखा और चाय का ढकन पकड़ लिया अगले आदे घंटे में राजेन नाथ दो बार चाय पी चुके थे और यह जान चुके थे कि इस वरत का नाम सुधा है वो एक स्कूल में पढ़ाती है रोज सुबह यूँ ही थरमस भर चाय लेके पाक आती है थोड़ी देश सैर करती है फिर यहीं बैटके चाय पीती है विशाखा के अलावा राजेन नाथ जी की औरतों से ज़्यादा बातचीत कभी हुई नहीं थी पहले सुधा से बात करने में भी हिचकिचा रहे थे लेकिन सुधा की जिन्दा दिली और साफ गोई ने उनको ज़्यादा देर अजनभी नहीं रहने दिया आपने अपने नाम बताई दिया है तो मैं आपको राजेन भी कहके बुलाओ वो क्या है ना कि भाई साफ बड़ा अपचारिक लगता है सुधा ने कहा तो राजेन बिना मुस्कुराय नहीं रह पाए आप रोज सुबे पार्क में दौर लगाती है मैं तो घुटनों के दर्द के मारे कुछ करी नहीं पाता राजेन नाथ ने पार्क में आके बेंच पे बैठ जाने के लिए जैसे सफाई दी हाँ होता तो है कभी कभी दर्द सुधा बोली लेकिन मुझको दर्द को पालना अच्छा नहीं लगता अपने बैग में से एक वास्तिक लिफाफे के अंदर रखी कुदाल को निकालके वो उठ गई राजेन नाथ भी उनके साथ ही उठ गए बेंच से उठकर सुधा बागीचे के दूसरे कोने के और बढ़ गई फूलों की एक क्यारी के पास बैठी और कुदाल से गुडाई करने लगी राजेन नाथ भी घुटनों के बल बैठके क्यारी में ओगाई घास पात उखाडने लगे आपके घर में और कौन कौन है राजेन नाथ ने पूछा पती देव रहे नहीं तो अब मैं ही हूँ बस सुधा बोली और कोई नहीं है फिर भी आप इतनी खुश जटके से राजेन नाथ बोल तो गए फिर ख्याल आया कि शायद ये सवाल पूछ कर उन्होंने ठीक नहीं किया सुधा जोर से हाँसे फिर थोड़ा गंभीर हो गई कोई नहीं तो क्या हुआ मैं खुद हूँ ना अपने लिए और मैं सिर्फ जीना नहीं जिन्दा रहना चाहती हूँ और जिन्दा रहने के रास्ते तो मिली जाते हैं जैसे कि ये देखो सुधा ने अपने हाथ में लगे टैटू की और इशारा किया हर महीने कोई शौक पाल लेती हूँ एक से मन भराए तो दूसरा दूसरा ना रासा है तो तीसरा वक्त कट जाता है मन लग जाता है और क्या एक घंटे बाद जब राजेन नात अपने घर के लिए लोटे तो एक इंच लंबी मुस्कुराहट उनके होटों पे खेल रही थी उनको याद आया कि इससे पहले मुस्कुराए हुए उनको कई महीने हो चुके थे आप से मुरहे हैं यादों का इड़िट बॉक्स विद नीलेश मिस्रा सिर्फ 92.7 बिग एफम पे राजेनात घर पहुँचे दर्वाजे पर काल लगा कर अंदर की आहट लेने की कोशिश की विभोर और अदिती अभी भी उठे नहीं थी शायद एक पल जिजखने के बाद उन्होंने बेल बजा दी अपना जुडा बानती आँखें मलती अदिती ने दर्वाजा खोला सामने राजेनात को देखा जीन स्टॉप अलमारी में बंद कर दिये थे अब पापा आप कहा गए थे अदिती ने जहिप कर पूछा जरा पाक तक घुमने चला गया थे बजी तुम जाओ सोजाओ राजेनात ने मुस्कुराते हुए का अदिती ने हैरानी से अपने ससुर का चहरा देखा राजेनात आज उससे बात कर रहे थे वो भी मुस्कुराते हुए वरना उसने उनके मुसे हाँ या नहीं के अलावा कोई खास शब्द सुने नहीं थे नहीं पापा आज तो मैं वैसे ही लेट होगी हूँ वो जी मीटिंग है आप बैठी मैं चाय बनाती हूँ अदिती भी राजेनात से थोड़ा खुलने लगी थी बहुत नहाओ चाय मैं मना देता हूँ राजेनात ने का अदिती लाख मना करती रही पर राजेनात चाय बना कर ही मने विभोर और अधिती तयार होकर आफिस चले गए लेकिन आज राजिन नात को उनके जाने के बाद घर काटता हुआ नहीं लगा करने को कई सारे काम थे उनके पास सबसे पहले उन्होंने काम वाली से पूरा घर साफ कराया सारी चाद्रियां और कुशन बदलवाए फिर अपना चश्मा बदलवाने निकल पड़े और बाल भी तो कटवाने थे विशाका को बड़े बालों से बहुत चिड़ थी और उन्हें खुद भी ऐसे बाल अच्छे नहीं लगते थे पिछले कुछ सालों से उन्होंने अच्छा लगना बुरा लगना जैसी चीजों के बारे में सोचना भी छोड़ दिया था पर आज सुधा से मिले तो याद आया कि वो जिन्दा है और जब तक मौत नहीं हो जाती तब तक उनको जिन्दा ही रहना चाहिए अब रोज सुधा पार जाने का नियम उन्होंने बना लिया सुधा से भी मुलाकात रोज होती थी उनको सुधा के साथ की आद़त पढ़ती जा रहे थी सुधा को भी उनके साथ वक्त बिताना अच्छा लगता था पिछले तीन महीने से राजे नात रोज सुबह मॉनिंग वॉक पजा रहे थे एक दिन जब सुबह उठे तो बदन तूटता हुआ महसूस हुआ तेज बुखार भी चड़ा हुआ था बहुत कोशिश की खुद को पार्ग तक घसीटने की लेकिन दर्वाजे तक पहुँशते पहुशते हिम्मत जवाब देने लगी सैर के लिए जाना तो दूर उस दिन वो बिस्तर से भी नहीं उट पाए अगले दिन भी हालत ऐसी ही थी विबहोर और अदिती दोनों के आफिस में आडिट चल रहा था छुटी मिलने का तो सवाल ही नहीं था दोपहर तक बुखार थोड़ा कम हो गया था पर कमजोरी वैसी ही थी दोपहर को दर्वाजे की घंटी बजी राजिन नाथ ने दर्वाजा खोला तो सामने सुधा खड़ी थी अपने दर्वाजे पर सुधा को देखकर राजिन नाथ थोड़ा हैरान हो गए हलाकि एक दिन उन्होंने खुद ही अपना फ्लाट नमबर सुधा को बताया था लेकिन वो इस तरह घर पे आ जाएगी उनको बरोसा नहीं था तुम? मुझे लगी रहा था कि तुम्हारी तविर्ट खराब होगी उस दिन भी थोड़ा सुस्त लग रहे थे तुम सुधा ने बिना किसी भूमिका के कहा राजिन नाथ को सहरा देती हुई वो अंदर ले आई डॉक्टर को दिखाया? नहीं दिखाया होगा? सुधा ने खुद सवाल पूछा और खुद ही जवाब भी दे दिया और तुरुन डॉक्टर को फोन भी कर दिया पूरा दिन सुधा राजिन नाथ के घर पर ही रही राजिन नाथ यू तो उनको चिंता न करने और घर लोटने के लिए कह रहे थे लेकिन दिल से वो खुद भी जानते थे कि सुधा उनके आसपासी रहे सुधा का उनकी फिकर करना उनका ध्यान रखना उनको अच्छा लग रहा था दो तीन दिन बिमार रहे राजिन नाथ और उसके बाद जब पाक पहुँचे तो सुधा ने उनका पार्प में शौल लोड़कर आना और कानों को मफलर से ढखना अनिवारे कर दिया पहले राजिन नाथ और सुधा सुधा साड़े पांच बजे पाक पहुँचते थे और साड़े छे बजे तक लोटाते थे साड़े छे, साथ, साड़े साथ और साड़े साथ कब साड़े आठ में बदल गया दोनों को एहसास ही नहीं हुआ राजिननात अब अख़वार भी पाक में ही पढ़ने लगे थे हर खबर जोर से सुधा को पढ़कर सुनाते थे पर दोनों की दोस्ती अब लोगों की नजर में आने लगी थी इसका अंदाजा राजिननात को तब हुआ जब एक दिन घर महुशने में उनको थोड़ा ज़ादा ही देर हो गई जैसे उन्होंने दर्वाजा खट-कटाया विभोर ने तपाक से दर्वाजा खोल दिया जैसे उन्हीं का इंतजार कर रहा हो पापा आजकल पाक में आपको कुछ ज़्यादा ही देर हो जा रही है वो अंदर घुस पाते इस से पहले ही विभोर ने पूछ लिया अरे मौसम अच्छा है फिर अखबार भी मैं वही बैटके पढ़ लेता हूँ राजेन जी ने विभोर की बात को ज़्यादा तवज्यों नहीं दी वही तो पापा आप इतनी देर तक अखबार पढ़ते रहते हैं जो को आफिस से आकर पुरानी नीज पढ़नी पढ़ती है विभोर ने कहा ओहो इतनी सी बात है कोई बात नहीं मैं कल से अपने लिए दूसरा अखबार खरीद लूँगा पार्क के पास ही तो बैटता है वारवाला पापा बात वो नहीं है विभोर को छेचकता हुआ बोला मेरा दोस्ट बता रहा था कि आप पार्क में किसी औरत के साथ आगे की बात विभोर ने अधुरी छोड़ दी जो कह दिया गया था और जो कहा जाने वाला था उसको सोचकर राजीन रनाथ के तन बदन में आग लग गई तुम्हाएं दोस्ट का दिमाग ठिकाने हैं कि नहीं इस उम्र में कह यही सब बचाएं में लिए और तुम तुम भी मुझसे सवाल कर रहे हो राजीन नाथ चिला है विभोर की तो बोलती बंद हो गई वो उठे और धरधराते हुए अपने कमरे में घुज गए सुधा और वो अब तक इस रिष्टे के बारे में सूचने की उनको जरूत नहीं पड़ी थी पर अब विभोर के सवाल ने उनको मत कर रख दिया विभोर और अधिती ओफिस चले गए थे दिन में राजे नात ने प्लेट में खाना निकाला आज भी शिमला मिच की सबजी थी पिछले चार पांच महीनों में उन्होंने शिमला मिच की सबजी खाने की आदट डाल ली थी लेकिन आज एक निवाला भी हलक के नीचे नहीं उतरा उन्होंने रोटी और सबजी अखवार में लपेटी और कूरे दान में डाल दी फिर अपनी चारपाई पर जाके लेट गए बीमारी और रात के लावा किसी भी वक्त बिस्तर पर पसरना राजे नात को पसंद नहीं था लेकिन आज उनको लग रहा था कि उनके शरीर में जान ही नहीं बची है दिन तो उलजहन में गुजरा ही रात भी आँखों में ही कटी अगले दिन पार्ग जाते समय वो अपने दिल में एक फैसला कर चुके थे उन्होंने बिना किसी भूमिका के सुधा से कह दिया सुधा आज के बाद हम नहीं मिलेंगे सुधा हैरानी से राजिननात को देखती रही वो एक शक्स जो उनका दोस्त बन गया था वो उनसे दोस्ती तोड रहा था क्यों? सुधा बोली तुम जानती हो हमारे बाद में लोग क्या बात कर रहे है यहां तक कि मेरा बेटा भी? राजिननात ने कहा मैं जानती हूं सुधा ने कहा और चुप हो गई दोनों खामोश थे काफी तेर बाद सुधा बोली तुम मुझ से शादी करोगे? यह क्या कह रही हूं सुधा? तुम से शादी इस उमर में? लोग क्या कहेंगे? और मेरा बेटा? राजिननात की आवाज और होट तोनों कहाँ पुठे राजिन क्या आखे मून के बैठे हो? बच्चों की अपनी अलग दुनिया है हम उनकी दुनिया में बस तब तक हैं जब तक उनके लिए रुकावट नहीं बनते उनकी वज़े से अपनी जिना नहीं छोड़ सकते हो तुम यह नहीं हो सकता सुधा मैं नहीं कर पाऊंगा यह रिष्टा आप मैं नहीं निभा पाऊंगा राजे नाथ ने सुधा की हतेली के नीचे दबा अपना हाथ धीरे से उठाया और वापस लोट गए उनके कदम आज सीधे नहीं पड़ रहे थे अगले दिन रोज की तरह राजे नाथ की नीन जल्दी खुल गई वो उठे कानों पर मफलर कसा ही था पर कुछ याद आया और उन्होंने अपने मफलर उतार दिया चार पाई पे बैठ गए देर तक अंदर बाहर करने के बाद राजे नाथ उठे और पार्क की तरफ बढ़ गए पार्क अकेले सुधा का थोड़ी था सुधा अपनी रोज वाली बैंच पे बैठी हुई थी राजे नाथ बगल में जाके बैठ गए कुछ बोले नहीं सुधा ने धरमस से चाय निकाली और राजे नाथ की और बढ़ा दी राजे नाथ ने बिना कुछ कहे चाय ले ली अखवार पढ़ने लगी रोज के वक्त पे दोनों उठे और अपने अपने घरों की और चल दी राजे नाथ सुधा से दूर रहना चाहते थे उनसे बात नहीं करना चाहते थे लेकिन रोज सुबह वो फिर खुद को पार्क में सुधा के बगल में बैठा पाथे पिछले कुछ दिनों से राजे नाथ महसूस कर रहते कि विभोर और अदिती जैसे उन पे नज़र रख रहे हूँ उस दिन राजे नाथ का जनम दिन था विशाखा के जाने के बाद उनके अलावा किसी को उनका जनम दिन याद नहीं रहता था सुबह राजे नाथ उठे तो देखा कि आज अदिती और विभोर भी जल्दी उठ गए थे राजे नाथ पार जाने को निकल ही रहते कि विभोर ने उनको रोक लिया पापा वो मुझको कुछ कहना था बैठे ना विभोर ने का राजे नाथ ने सवालिया नजरों से विभोर की और देखा पापा मुझको प्रोमोशन मिल गया है मेरी कंपनी मुझको अमेरिका भेज रही है शायद अदिती भी मेरे साथ ही जाएगी विभोर बोला राजे नाथ का चेहरा खेल पड़ा बेटे की काम्याबी पे सीना चोड़ा हो गया उनका पर पापा एक प्रोब्लम है इस बार आदिती बोले कैसी प्रोब्लम राजे नाथ ने सोफे पे बैठते वे का पापा हमें एक साल के लिए जाना होगा अब इतने समय तक इस घर का किराया देना आप समझ है न अगर आप गाओं वापस चले जाते राजे नाथ की सीने पे जैसे किसी ने गुंसा मार दिया हो अमेरिका जाने की उनकी कोई खाहिश नहीं थी विभोर ने अगर कहा भी होता तो वो नहीं जाते पर इस तरह अपने बेटे और बहु का उनको अपनी जिंदगी से निकाल के अलग कर देना राजे नाथ को गहरा चुब गया सुदा की बात रह रहे के राजे नाथ के कानों में गूंज रही थी उनके बेटे ने एक जटके में अपनी दुनिया अलग कर ली थी तुम मेरी फिकर मत करो बेटा अपना फैसला कर चुका हूँ तुम लग सिर्फ अपने फैसले करो राजे नाथ ने कहा और उठ खड़े हुए उनकी आवाज अब कांप नहीं रही थी बारिश के बाद निकली नरम धूप जैसी मुसकान उनके हूटों पे खेल उठी थी पिशले चार दिन से उनकी सुधा के साथ बाच्चीत बन थी दोनों रोज पाक आ रहे थे साथ में सैर भी कर रहे थे सुधा अब भी उनको चाय पिलाती थी लेकिन चाय पीते वक्त राजे नात उनको अख़बार पढ़के नहीं सुनाते थे और सुधा अपने सीरियल के पिछले चार एपिसोड की कहानी अपने ही अंदर पचा के बैठी हुई थी उस दिन राजे नात काफी देर से पाक की बेंच पे आके बैठे हुए थे बार बार गेट की और देख लेते लेकिन सुधा का पता नहीं था काफी देर बाद सुधा आई और आते ही सुनहरे कागज में लिप्टा एक पैकेट राजे नात की और बढ़ा दिया पैकेट देखकर राजे नात की आँखों में बच्चों जैसी चमका गई ये क्या है चश्मा है तुमाई ले आँखों को अखबार के अंदर ही घुसा लोगए लेकिन ये नहीं की नया चश्मा ले आऊ सुधा ने कहा इतना घुमा फिरा की क्यों बोल रही है सीधे सीधे कहो ना कि मेरे जनम दिन का तुफ़ा है राजे नात सुधा के हाँच से पैकेट लेते वे बोले ज़्यादा खुश होने की जरूरत नहीं है राजे न साब मैं तो भलमन साथ में ले आई और कितनी मुश्किल हुई मुझको पाक के मेंबर्शिप के फॉर्म्स में तुम्हारा जनम दिन ढूनने की वरना इस बुढ़ापे में कोई जनम दिन मनाता है भला सुधा ने कहा राजे नात उनकी बातों पे ध्यान दिये बिना चश्मे के केस वाला पैकेट खोलने की कोशिश करने लगे तेप थोड़ा मजबूत था और उसका सिरा राजे नात की पकड में आ नहीं रहा था उन्होंने सर उपर उठाया और सुधा से बोले सुधा मुझसे शादी करोगी सुधा ने उनके हाथ से पैकेट ले लिया और खुद खोलने लगी बरबराती भी बोली एक गिफ्ट पैक तो खुलता नहीं इनसे शादी करने चले वैसे भी कुर्टा पैजा में पहनने वाली आदमी मुझको नहीं पसंद है तुमाई ये मूचे भी नहीं इच्छी लगती मुझको और उमर देखी अपनी 64 के हो गए हो सुधा पैकेज से चश्मा निकालते हो बोली अरे तो तुम कौन सा पच्चीज की हो राजेनाथ ने चश्मा अपनी आँखों पे लगाया और छेडते हो बोले सुधा ने कुछ कहा नहीं और राजेनाथ के बगल में आके बैठ गई सुधा मैंने सोच लिया है मैं फिर से नहीं शुरुआत करूँगा तुम्हारे साथ सुधा मुस्कुराकर पार्क के पांट चक्कर लगाने चली गई वापस आई तो देखा अपनी आखें मून कर बेंच पर सर दिका कर राजेनाथ बैठे थे काफी देर तक ऐसे ही बैठे रहे राजेन आप ठीक है ना सुधा उनका कंधा हिलाते हो बोली राजेन ने अपनी आखे खोली मुस्कुराए कई दिनों की बारिश के बाद जैसे धूप निकल आई हो आप सोए थे मैंने सुचा कि आप गए सेहट ठीक कर लो अपनी रोज दौरना शुरू कर दो अपने हस्बन को इतना आलसी नहीं रहने तूंगी मैं बस एकनी सी थी ये कहानी